और एक विश्वास के साथ आप लोगों से कहना चाहूंगा जितने लोग आस्था पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक यूटूब पर सुन रहे हो जितने लोग माले गाओं की ये पवित्र भूमी पर बेट कर कथा सुन रहे हो एक दिल से कहूं आप लोगों से आप सिकार करिएगा दुख की घड़ी में कोई आए चाहे ना आए अगर आपने दिल से करजा हो गया समस्या विकट हो गई तकलीब बढ़ गई दुख बढ़ गया आप संकर भगवान के मंदिर में जाकर ये जरूरी नहीं है कि आप सी हो रा पास में जो श्यू मंदिर हो उस मंदिर में एक लोटा जल चड़ाना चालूर कर दो और दीरे दीरे दुख काटना प्रारम कर देगा काटेगा दुख बस जल चड़ाने का एक नियम है शिर जी का शंकर भगवान को जो जल चड़ाया जाता है दुख काटने के लिए जलाधारी है, यहां से पानी गिरता है, यह शिवलिंग है, यह दो जो भगवान का पानी जहां बेह कर जाता है, यह गोल में से, तो यहां जो इस्थान है, यह सीदे भाग पर गणेजी विराजमान है, लेट भाग में कार्पी के जी है, बीच में एक मोटी सी लाइन होती है, जहां सुक सुन्दरी है उपर से जो बूंद बूंद पानी गिर रहा है वो शंकर भगवान की पाँच लड़कियां है जया, विशहरा, सामलीबारी, दवतली और देव जहां गोल भाग है, जहां शिवलिंग रखा हुआ है ये माता पारवती जी का हस्त कमल है जिसको पीठी का कारते है महाराज, जल चड़ाने का नियम है जब हमारे उपर दुख होता है, तकलिफ होती है, कष्ट होता है बड़ी दिक्कत, परेशानी होती है तो हम जल चड़ाते हैं, तो उस जल को चड़ाने का नियम है पहले गणेजी का स्थान, कार्तिके का स्थान, अशुक सुंदरी की जगा, फिर माता पारवती की पीठी का, उसके बाद जला धारी को इस्मर्ण करकर, जल धीरे धीरे शंकर भगवान पर छोड़ा जाता है, जब धीरे धीरे शिवजी पर जल चड़ाएं, उसके बाद में आ जल चड़ाना प्रारम करो, और उसको कहना जरूर, तेरे दर्वार से कोई खाली नहीं गया मेरे शंभू, मैं नहीं जानती, मैं तो इतना जानती हूं कि कंकर शंकर है, और तू सुनता जरूर है, ब्रह्मा ब्रह्म लोक में हैं, भगवान विश्णु वेकुंत लोक में हैं पर मृत्व लोक में मेरा देव अदीदेव महादेव है, मेरी सुनेगा जरूर, और बाबा से विन्य करकर आपाईए, जल चड़ाने का नियम, अगर दुख है, तकलीफ है, कष्ट है, तो एसे चड़ा गो, और अगर मन कर रहा है, डारेट शिव जी पर चड़ाना हो, तो वही समझ सकता है, जिसके भी तर्शिव समाया होगा, और एक विश्वास के साथ आप लोगों से कहना चाहूंगा, जितने लोग आस्था पर कथा सुन रहे हो, जितने फेस्बूक यूटूप पर सुन रहे हो, जितने लोग माले गाओं की ये पवित्र भूमी पर बेट कर क कथा सुन रहे हो, आप दिल से उसकी कथा सुनना, इस वानी का, इस व्यास क्वीट का, एक शब्द हो सकता है, हास्पिटिल में पढ़ा हुआ कोई व्यक्ति, करजे में डूबा हुआ कोई व्यक्ति, गलत वेसन में पढ़ा हुआ कोई व्यक्ति को, आपके द्वारा निकली वी बानी से भी बाहर निकाल सकता है जैसे उस मा को कहा किसी ने सियोर वाला महराज के ताए एक बार चले तो जा संकरजी के मंदिर में उसने पत्र में लिखा जब वो सियोर वाला महराज के ताए चिला चिला कर के ताए एक लोटा जल सारी समस्या जा तो जा, साथ साल में उस बच्चे की वानी बापी साथ सकती है, जो पानी नहीं थी, जब वो बानी मेरा महादेव दे सकता है, वो देखो उस मा के चेहरे की खुशी, उस मा के चेहरे की रोनकता, जिसका बेटा साथ साल बार बोला हो, उसका आनंद देखिए कि कितना होगा कितना अनंद होगा एक बात और अच्छे से समझ लीजिए जो बच्चे चेचड़े होते हैं चाए घर में बेटे हों, बहुए हों, इस्तास हों, ससुर हो परिवार में छोटे-छोटे बच्चे हों चेचड़ प्रवत्ति करते हों या चेचड़ा सभाव हो आता हो, शब्दों के वान चलते हों तो महराच परदोश के दिन परदोश काल में बेलपत्री के पेड़ के नीचे एक जो पत्ता आपके पास में हो पान का मिल जाए तो पान का पीपल का मिल जाए तो पीपल का बेलपत्र का मिल जाए तो बेलपत्र का उस पत्ते पर मात्र थोड़ा सा शहर और साथ दाने चावल कर रख कर घी का दिया लगा दो महाराज और थोड़ा सा जल हाथ की अंजिली में लेकर भगवान देव अधिदेव महादेव का इस्मर्ण कर कर कि इस बैल पत्री के व्रक्ष के नीचे माता लक्षमी पारवती सरस् जिराजमान है इसी बैल पत्री के पेड़ के नीचे मेरे देव अधिदेव महादेव का बारा जोतिलिंग का सुरूप गठी उनका इस्मर्ण कर कर जल चड़ा दीजिए और उसका इस्मर्ण कर लो जो चिड़चिड प्रवत्ती करता है को रोत करता है जिसको बोलने का भान नहीं होता हो सम्मान नहीं देता हो अब शब्द करते हैं उनका इस्मर्ण करकर आप छोड़ेंगे एक दम एक प्रदोस करेंगे दूसरे प्रदोस तक आपको कोई दिक्का दीने दो तीन प्रदोस करकर देखिए बावा कर पार तीन जगहां पर अगर कोई बिमारी ऐसी हो अगर चालू ओ गई तो दवाई बंदी नहीं हो रही है तो उसके लिए आपको तीन जगहां पर जल चड़ाना प्रारम कर दो मात्र एक हपते एक हपते से ज्यादा चड़ाना भी नहीं पड़ेगा जैसे एक हपते आप टेबलेट लेते हो गूली लेते हो एक हपते चड़ क्या करना है जल का पातर लेना है उसमें दो दाने चावल के डाल दोदने अक्षत के डाली पेले बेलपतरी के सिसके नीचे जाओ वहा जल चड़ाओ फिर जाईंए पीपल के ब्रक्ष के नीचे वहां ज Hagel चड़ाईयए आ pe crashing में या तो शमी के नीचे या फिर आवलेखे इन दोनों मेंसे कोई एक ब्रक्ष जिसके नीचे पर एक हफ्ते अगर आपने आउले में में ही चडाना शमी में चडा इन आए दीवादल कर के लिए सट ने शंकर भगवान पे चड़ा हूआ चल य ук नव ग्रहर जो शरीर पर आहू के तूं मंगल बुद शनी परिसान करते हैं उसकी समाप्ती के लिए शिव पर चड़ा हुआ जल नेनों पर कंठ पर मस्तिश कपर तीन जगहां पर जिसके प्रती दिन शिव पर चड़ा हुआ जल लगता है उसको कभी नव ग्रह परिशान नहीं कर सकते हैं शंकर की कृपा बरसे है शंकर की करुणा बरसे है